Naseeruddin Shah भारतीय फिल्मों के अभिनेता हैं। उन्होंने अपनी पहचान एक अभिनेता के साथ साथ एक निर्देशक और एक लेखक के रूप में भी बनाई है। Naseeruddin Shah ने हिंदी फिल्मों के साथ ही कन्नड़, गुजराती, बंगाली, मलयालम, तमिल, मराठी और अंग्रेजी फिल्मों में भी अपने अभिनय को दर्शाया है। Naseeruddin Shah द्वारा अभिनय किए गए फिल्मों की बात करें तो उन्होंने जुनून, आक्रोश, तजुर्बा, सितम, वो सात दिन, होली, गुलामी, ये वो मंजिल तो नहीं, एक घर, सरफरोश, मॉनसून वेडिंग, मैं हूं ना, ओंकारा, मेरे बाप पहले आप, इश्किया, सात खून माफ, डेढ़ इश्किया, द डर्टी पिक्चर, ओके जानू, अय्यारी जैसी फिल्मों में अभिनय किया है। Naseeruddin Shah ने अपने अभिनय की वजह से तो कई सारे अवार्ड्स को अपने नाम किया ही है, साथ ही उन्हें कई सारे सम्मानों से भी सम्मानित किया गया है। Naseeruddin Shah का जन्म 20 जुलाई उन्नीस सौ उनचास को बाराबंकी, भारत में हुआ था। उन्होंने एक मुस्लिम परिवार में जन्म लिया था। नसीरुद्दीन के पिता का नाम अली मोहम्मद शाह था और उनकी मां का नाम फर्रुख सुल्तान था। नसीरुद्दीन के तीन भाई थे, जिनमें से एक का नाम रिटायर्ड जनरल ज़मीरुद्दीन शाह था। Naseeruddin Shah ने अपने स्कूल की पढ़ाई सट आंसेलमस अजमेर, राजस्थान और सट जोसेफ्स कॉलेज, नैनीताल से पूरी की थी। इसके बाद उन्होंने अपने कॉलेज की पढ़ाई अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, उत्तर प्रदेश से पूरी की थी। अपनी ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल करने के बाद नसीरुद्दीन ने national school of drama, Delhi से अभिनय भी सीखा था। Naseeruddin Shah ने अपने अभिनय के व्यवसाय की शुरुआत साल उन्नीस सौ सड़सठ से की थी। उन्होंने सबसे पहले फिल्म अमन में अभिनय किया था। इसके बाद फिर एक बार उन्हें एक छोटे से किरदार को दर्शाते हुए देखा गया था। उन्होंने फिल्म आन बान में में अभिनय किया था। साल 1975 में पहली बार Naseeruddin Shah ने अपना पहला अहम किरदार दर्शाया था। उन्होंने फिल्म निशांत में विश्वम नाम के किरदार को दर्शाया था। इस फिल्म के निर्देशक श्याम बेनेगल थे। साल 1978 में नसीरुद्दीन ने अपनी पहले हिट फिल्म में में अभिनय किया था, जिसका नाम जुनून था। इस फिल्म के निर्देशक श्याम बेनेगल थे और फिल्म में नसीरुद्दीन ने सरफराज खान नाम का किरदार दर्शाया था। इस फिल्म को दर्शकों ने पसंद किया था।
साल 1980 की बात करें तो उस साल नसीरुद्दीन ने गोविंद निहलानी द्वारा निर्देशित फिल्म आक्रोश में अभिनय किया था। इस फिल्म में उन्होंने भास्कर कुलकर्णी नाम का किरदार अभिनय किया था। फिल्म में नसीरुद्दीन के साथ ओम पुरी और अमरीश पुरी ने मुख्य किरदारों को दर्शाया था। इस फिल्म को दर्शकों ने बहुत पसंद किया था। उसी साल उनकी एक और फिल्म सुपरहिट हुई थी जिसका नाम हम पांच था। इस फिल्म में मुख्य किरदारों को संजीव कुमार, शबाना आजमी, मिथुन चक्रवर्ती, Naseeruddin Shah, राज बब्बर, गुलशन ग्रोवर और अमरीश पुरी ने दर्शाया था। फिल्म के निर्देशक बापू थे और फिल्म में नसीरुद्दीन ने सूरज नाम के किरदार को दर्शाया था। इस फिल्म को दर्शकों ने बहुत पसंद किया था और फिल्म ने बॉक्स ऑफिस में सुपरहिट फिल्मों की सूची में अपना नाम दर्ज किया था। साल 1981 में नसीरुद्दीन को फिल्म तजुर्बा में देखा गया था जिसके निर्देशक निखिल सैनी थे। इस फिल्म में उन्होंने एक कैमियो किरदार को दर्शाया था। साल 1982 में उन्होंने फिल्म सितम में अभिनय किया था। इस फिल्म में उन्होंने सुभाष नाम का किरदार अभिनय किया था। इस फिल्म को भी दर्शकों ने बहुत पसंद किया था। साल उन्नीस सौ तिरासी में नसीरुद्दीन ने कुल सात फिल्मों में अभिनय किया था। इनमें से फिल्म जाने भी दो यारो, मासूम और वो सात दिन फिल्मों को दर्शकों ने पसंद किया था। इसी साल नसीरुद्दीन ने अपना डेब्यू बंगाली फिल्मों में किया था। इससे पहले उन्होंने हिंदी के अलावा गुजराती फिल्मों में भी अभिनय किया था। उस बंगाली फिल्म का नाम प्रतिदान था। साल 1985 की बात करें तो इस साल नसीरुद्दीन ने फिल्म गुलामी में अभिनय किया था। इस फिल्म के निर्देशक जे पी दत्ता थे और फिल्म में नसीरुद्दीन ने एसपी सुल्तान सिंह नाम का किरदार अभिनय किया था। फिल्म में उनके साथ धर्मेंद्र, मिथुन चक्रवर्ती, मजहर खान, राजा मुराद, रीना रॉय, स्मिता पाटिल और अनीता राज ने मुख्य किरदारों को दर्शाया था। फिल्म को दर्शकों ने बहुत पसंद किया था। उसी साल नसीरुद्दीन ने फिल्म खामोश में भी अभिनय किया था जिसके निर्देशक विधु विनोद चोपड़ा थे। फिल्म में नसीरुद्दीन ने कप्तान बख्शी नाम का किरदार अभिनय किया था और फिल्म में उनके साथ शबाना आजमी, अमोल पालेकर, सोनी राजदान और पंकज कपूर ने अभिनय किया था। इस फिल्म को भी दर्शकों ने बहुत पसंद किया था।
साल 1986 में उन्होंने फिल्म कर्मा में अभिनय किया था, जिसमें उनके किरदार का नाम खैरुद्दीन चिश्ती था। इस फिल्म के निर्देशक सुभाष घई थे। फिल्म को दर्शकों ने ठीक ठाक पसंद किया था। साल उन्नीस सौ सत्तासी में नसीरुद्दीन ने तीन फिल्मों में अभिनय किया था। उन फिल्मों के नाम जलवा, यह वो मंजिल तो नहीं और इजाजत थे। फिल्म जलवा की बात करें तो उस फिल्म के निर्देशक पंकज पराशर थे और फिल्म में नसीरुद्दीन ने इंस्पेक्टर कपिल नाम का किरदार अभिनय किया था। उनकी अगली फिल्म का नाम यह वो मंजिल तो नहीं था, जिसके निर्देशक सुधीर मिश्रा थे। फिल्म में नसीरुद्दीन ने त्रिवेदी नाम का किरदार अभिनय किया था। इसके बाद साल की आखिरी फिल्म का नाम इजाजत था, जिसके निर्देशक गुलजार थे। फिल्म में नसीरुद्दीन ने महेंद्र नाम का किरदार अभिनय किया था। साल 1988 में नसीरुद्दीन ने अपना डेब्यू अंग्रेजी फिल्मों में भी किया था। इन फिल्म का नाम द परफेक्ट मर्डर था। फिल्म में नसीरुद्दीन ने इंस्पेक्टर घोटे नाम का किरदार अभिनय किया था। इस फिल्म के निर्देशक का नाम जफर है थे। साल उन्नीस सौ नवासी में उन्होंने फिल्म त्रिदेव में अभिनय किया था, जिसके निर्देशक राजीव राय थे। फिल्म में नसीरुद्दीन ने जय सिंह नाम का किरदार अभिनय किया था। इस फिल्म में मुख्य किरदारों को सनी देओल, जैकी श्रॉफ, Naseeruddin Shah, माधुरी दीक्षित, संगीता बिजलानी और सोनम ने दर्शाया था। इस फिल्म को भी दर्शकों ने बहुत पसंद किया था और फिल्म ने अपना नाम सुपरहिट फिल्मों की सूची में दर्ज किया था। साल उन्नीस सौ इक्यानवे की बात करें तो उस साल नसीरुद्दीन ने फिल्म एक घर में अभिनय किया था। इस फिल्म के निर्देशक गिरीश कसरविल्ला थे और फिल्म में मुख्य किरदारों को Naseeruddin Shah, दीप्ति नवल और रोहिणी हट्टंगड़ी ने अभिनय किया था। इस फिल्म को दर्शकों ने पसंद किया था और फिल्म को हिट फिल्मों की सूची में दर्ज किया गया था। साल उन्नीस सौ बानवे की बात करें तो उस साल नसीरुद्दीन ने कुल पांच फिल्मों में अभिनय किया था, जिनका नाम विश्वात्मा, चमत्कार, पनाह, हस्ती और तहलका था। इन सभी फिल्मों में से फिल्म हस्ती और फिल्म तहलका को दर्शकों ने सबसे अधिक पसंद किया था। साल उन्नीस सौ तिरानवे में नसीरुद्दीन ने फिल्म कभी हाँ कभी ना में फादर ब्रेगेंजा नाम का किरदार अभिनय किया था। इस फिल्म के निर्देशक कुंदन शाह थे।
साल उन्नीस सौ छियानवे में एक बार फिर Naseeruddin Shah दो बड़ी फिल्मों का हिस्सा बने थे। उन्होंने उस साल सबसे पहले फिल्म हिम्मत में अभिनय किया था। इस फिल्म के निर्देशक सुनील शर्मा थे और फिल्म में मुख्य किरदारों को सनी देओल, तब्बू और शिल्पा शेट्टी के साथ साथ Naseeruddin Shah ने भी दर्शाया था। यह फिल्म एक हिट फिल्म के रूप में दर्ज की गई थी। उसी साल की नसीरुद्दीन की दूसरी हिट फिल्म का नाम चाहत था। इस फिल्म के निर्देशक महेश भट्ट थे और फिल्म में नसीरुद्दीन ने अजय नारंग नाम का किरदार अभिनय किया था। इस फिल्म को दर्शकों ने बहुत पसंद किया था और साथ ही फिल्म ने बॉक्स ऑफिस में अपना नाम सुपरहिट फिल्मों की सूची में दर्ज किया था। साल उन्नीस सौ सत्तानवे में भी नसीरुद्दीन ने सुपरहिट फिल्म बॉम्बे बॉयज में अभिनय किया था। इस फिल्म के निर्देशक कैजाद गुस्ताद थे और फिल्म में नसीरुद्दीन ने मस्ताना नाम का किरदार अभिनय किया था। साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में भी उन्होंने फिल्म चाइना गेट में अभिनय किया था। इस फिल्म में नसीरुद्दीन ने मेजर सरफराज खान नाम का किरदार अभिनय किया था। इस फिल्म के निर्देशक राजकुमार संतोषी थे। साल उन्नीस सौ निन्यानवे में भी नसीरुद्दीन एक सुपरहिट फिल्म का हिस्सा बने थे। उस साल उन्होंने फिल्म सरफरोश में अभिनय किया था। इस फिल्म के निर्देशक जॉन मैथ्यू मत्थन थे और फिल्म में नसीरुद्दीन ने गुलफाम हसन नाम के किरदार को डोट दर्शाता था। इस फिल्म में मुख्य किरदार को आमिर खान, Naseeruddin Shah, मुकेश ऋषि और सोनाली बेंद्रे ने अभिनय किया था। साल 2000 की शुरुआत उन्होंने फिल्म हे राम के साथ की थी। इस फिल्म के निर्देशक कमल हस्सान थे। फिल्म को हिंदी और तमिल भाषा में रिलीज किया गया था। फिल्म में नसीरुद्दीन ने महात्मा गांधी का किरदार दर्शाया था। इस फिल्म को भी दर्शकों ने बहुत पसंद किया था। साल 2003 में नसीरुद्दीन ने अपना डेब्यू अमेरिकन फिल्मों में भी किया था। इस फिल्म के निर्देशक स्टेफेन नॉर्डिंगटन और फिल्म का नाम the League of Extraordinary Gentleman था। फिल्म में नसीरुद्दीन ने कैप्टन निमो नाम का किरदार अभिनय किया था। साल 2004 की बात करें तो उस साल भी Naseeruddin Shah एक बड़ी फिल्म का हिस्सा बने थे। इस फिल्म का नाम मैं हूं ना था, जिसकी निर्देशक फराह खान थी। फिल्म में नसीरुद्दीन ने ब्रिगेडियन शेखर शर्मा नाम का किरदार अभिनय किया था। इस फिल्म को भी दर्शकों ने बहुत पसंद किया था।
साल 2006 में Naseeruddin Shah कुछ बड़ी फिल्मों का हिस्सा बने थे। इन फिल्मों के नाम क्रिश, ओमकारा और बनारस थे। फिल्म क्रिश में नसीरुद्दीन ने एक कैमियो किरदार दर्शाया था जिसका नाम डॉ सिद्धांत आर्य था। इसके बाद उसी साल फिल्म ओमकारा में उन्होंने भाई साहब नाम का किरदार दर्शाया था। इसके बाद फिर एक बार उसी साल फिल्म बनारस में नसीरुद्दीन ने बाबाजी नाम का किरदार अभिनय किया था। साल 2006 में ही पहली बार Naseeruddin Shah ने अपनी पहली फिल्म निर्देशित की थी। इस फिल्म का नाम यूं होता तो क्या होता था। इस फिल्म में उन्होंने एक कथावाचक की भूमिका को निभाया था। साल 2008 में नसीरुद्दीन ने सबसे पहले फिल्म जाने तू या जाने ना में अभिनय किया था। इस फिल्म को दर्शकों ने बहुत पसंद किया था और फिल्म में नसीरुद्दीन के किरदार का नाम अमर सिंह राठौर था। इसके बाद उसी साल उन्होंने फिल्म ए वेडनेसडे में अभिनय किया था। इस फिल्म के निर्देशक नीरज पांडे थे और फिल्म में नसीरुद्दीन ने बहुत छोटा सा किरदार अभिनय किया था। साल 2010 की बात करें तो उस साल नसीरुद्दीन में फिल्म पीली लाइव में अभिनय किया था जिसकी निर्देशक अनिशा रिजवी थी। इस फिल्म में नसीरुद्दीन ने सलीम किदवाल नाम का किरदार अभिनय किया था। फिल्म को दर्शकों ने पसंद किया था। उसी साल उन्होंने एक और ब्लॉकबस्टर फिल्म में अभिनय किया था जिसका नाम इश्किया था। इस फिल्म के निर्देशक अभिषेक चौबे थे और फिल्म में नसीरुद्दीन ने इफ्तिखार नाम का किरदार अभिनय किया था। फिल्म में मुख्य किरदारों को नसीरुद्दीन के अलावा विद्या बालन और अरशद वारसी ने दर्शाया था। फिल्म को दर्शकों ने बहुत पसंद किया था। इसके बाद नसीरुद्दीन ने फिल्म राजनीति में भी अभिनय किया था जिसके निर्देशक प्रकाश झा थे। फिल्म में नसीरुद्दीन ने भास्कर सान्याल नाम का किरदार अभिनय किया था। साल 2011 में भी नसीरुद्दीन ने एक के बाद एक हिट फिल्मों में अपनी उपस्थिति दर्शाई थी। उस साल सबसे पहले उन्होंने फिल्म सात खून माफ में अभिनय किया था। इस फिल्म में उनके किरदार का नाम डॉ मधुसूदन तरफदार था। इसके बाद उसी साल नसीरुद्दीन ने film that girl in yellow boots में अभिनय किया था जिसमें उनके किरदार का नाम दिवाकर था। उसी साल नसीरुद्दीन ने फिल्म जिंदगी ना मिलेगी दोबारा में भी अभिनय किया था। इस फिल्म में उन्होंने एक कैमियो किरदार दर्शाया था। इसके बाद उन्होंने फिल्म द डर्टी पिक्चर में अभिनय किया था। इस फिल्म के निर्देशक मिलन लुथरिया थे और फिल्म में मुख्य किरदारों को डोट विद्या बालन, इमरान हाशमी, तुषार कपूर और Naseeruddin Shah ने दर्शाया था। इस फिल्म को दर्शकों ने बहुत पसंद किया था। साल 2013 में नसीरुद्दीन ने कुल 11 फिल्मों में अभिनय किया था, जिनमें से सिर्फ फिल्म क्रिश तीन को दर्शकों ने पसंद किया था। साल 2014 में भी उन्होंने एक सुपरहिट फिल्म में अभिनय किया था जिसका नाम डेढ़ इश्किया था। इस फिल्म के निर्देशक अभिषेक चौबे थे और फिल्म में मुख्य किरदारों को Naseeruddin Shah, माधुरी दीक्षित, हुमा कुरैशी और अरशद वारसी ने दर्शाया था। इस फिल्म में नसीरुद्दीन ने इफ्तेकार उर्फ कालू जान नाम का किरदार दर्शाया था। यह फिल्म साल 2010 में आई फिल्म इश्किया का दूसरा भाग थी। साल 2017 में नसीरुद्दीन को फिल्म ओके जानू और बेगम जान में देखा गया था। फिल्म बेगम जान की बात करें तो उस फिल्म के निर्देशक सृजित मुखर्जी थे। फिल्म में नसीरुद्दीन ने राजाजी नाम का किरदार अभिनय किया था। फिल्म ओके जानू में नसीरुद्दीन के किरदार का नाम गोपी श्रीवास्तवा था। साल 2018 में नसीरुद्दीन को फिल्म अय्यारी और होप और हम में देखा गया था। इसके बाद साल 2019 में उन्होंने फिल्म द ताशकेंट फाइल्स और रामप्रसाद की तेहरवीं में अभिनय किया था। साल 2016 में नसीरुद्दीन ने अपनी पहली लघु फिल्म में अभिनय किया था। इस फिल्म का नाम भारत की खोज था, जिसमें उन्होंने द मैन का किरदार अभिनय किया था। इसके बाद साल 2017 में नसीरुद्दीन ने फिल्म पिंजरा में एक कथावाचन का काम किया था। साल 2018 में उन्होंने दो लघु फिल्मों में अभिनय किया था। उस साल की पहली लघु फिल्म का नाम स्किन ऑफ मार्बल था, जिसमें उन्होंने फादर का किरदार दर्शाया था और दूसरी फिल्म का नाम रोगन जोश था, जिसमें उन्होंने विजय कपूर नाम का किरदार दर्शाया था। Naseeruddin Shah ने अपने अभिनय की वजह से कई सारे अवार्ड्स को डोट अपने नाम किया है। इसी के साथ उन्हें कई सारे और सम्मानों से भी सम्मानित किया गया है, जिनकी जानकारी नीच मौजूद है।
साल उन्नीस सौ सत्तासी में पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया था। साल 2000 में संगीत नाटक अकेडमिक अवार्ड से सम्मानित किया गया था। साल 2000 में International Indian Film Academy Awards से सम्मानित किया गया था। साल 2003 में पद्मा भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया था। Naseeruddin Shah की पहली पत्नी का नाम परवीन मुरादा उर्फ मनारा सिकरी था। परवीन भी पेशे से एक अभिनेत्री रह चुकी हैं। परवीन और नसीरुद्दीन की एक बेटी है जिनका नाम हीबा शाह है। हीबा भी पेशे से एक अभिनेत्री हैं। इसके बाद जब Naseeruddin Shah अभिनेत्री रत्ना पाठक से मिले तक उन्हें रत्ना से प्यार होने लगा था। उन दोनों ने एक साथ कई फिल्मों में अभिनय किया था। दोनों के प्यार के किस्से मीडिया में भी सुनाई देने लगे थे। रत्ना और नसीरुद्दीन कई सालों तक लिव इन रिश्ते में भी रहे थे। कुछ समय बाद नसीरुद्दीन ने अपनी पहली पत्नी परवीन को तलाक दिया था और अप्रैल उन्नीस सौ बयासी में रत्ना से शादी की थी। नसीरुद्दीन और रत्ना के दो बेटे हैं जिनका नाम इमाद शाह और विवान शाह है। दोनों ही बेटे पेशे से अभिनेता हैं। नसीरुद्दीन के पसंदीदा चीजों की बात करें तो उनके पसंदीदा अभिनेता मोहनलाल, नेदुमुदी वेणु, शम्मी कपूर, दारा सिंह और बोमन ईरानी हैं। उनकी पसंदीदा फिल्में मसान और दिल चाहता है हैं। नसीरुद्दीन के पसंदीदा निर्देशक नीरज पांडे, राजकुमार हिरानी और नीरज घायवान हैं। नसीरुद्दीन का पसंदीदा रंग काला है।